गुड आफ्टरनून तो यहाँ पर English from zero to advance यानी कि एकदम ज़ीरो से उठाया जाएगा और एडवांस तक ले चलेंगे और वीडियो क्लिप नंबर वन है, जिसमें हम लोग देखो इंग्लिश में अगर सबसे पहली चीज़ अगर बात आती है ओवरऑल तो भाई ठीक है ए बी सी डी आती है, वो सबको पता रहता है, लेकिन उसके बाद में सबसे जो पहली चीज़ आती है वो आता है नाम। अपना नाम लिखो इंग्लिश में, पापा का नाम लिखो, जो सबसे पहली चीज़ आती है। है ना? तो अगर बात करें सबसे पहली चीज़ तो ए बी सी डी आती है। आई होप ये सबको पता रहता है। जैसे ए ये होता है आपका, है ना? और बी आपका क्या होता है? इस तरह से स्मॉल में बी लिखा जाता है। ये कैपिटल में सी है, स्मॉल में सी है, कैपिटल में डी और ये स्मॉल में डी, ये कैपिटल में ई और ये स्मॉल में ई, ये कैपिटल में एफ और ये स्मॉल में एफ, है ना? ये कैपिटल में आपका जी और ये स्मॉल में जी। इसके बाद में एच, देखो एच नहीं बोला जाता, एच है ना, ये कैपिटल में एच, ये स्मॉल में एच, है ना। फिर यहाँ पर आई, ये कैपिटल और ये स्मॉल, फिर ये जे, ये कैपिटल और ये स्मॉल, और यहाँ पर ये के, ये कैपिटल और ये स्मॉल, और यहाँ पर एल, ये कैपिटल और ये स्मॉल, और यहाँ पर एम, ये कैपिटल और ये स्मॉल, और यहाँ ये आपका एन, ये कैपिटल और ये स्मॉल, है ना, एम एन। फिर इसके बाद ओ कैपिटल और स्मॉल पी, ये कैपिटल पी और ये स्मॉल पी, और यहाँ पर क्यू, ये कैपिटल क्यू है और ये स्मॉल क्यू है, ये कैपिटल आर और ये स्मॉल आर, लेकिन किताब में कुछ ऐसे बना रहता है, क्लियर है ना। इसके बाद में एस, ये कैपिटल एस और ये स्मॉल एस, टी, ये कैपिटल टी और ये स्मॉल टी, इसके बाद यू, ये कैपिटल यू और ये स्मॉल यू, इसके बाद ये वी, ये कैपिटल वी, ये स्मॉल वी, है ना। इसके बाद में ये डब्ल्यू, कैपिटल डब्ल्यू और ये स्मॉल डब्ल्यू, और इसके बाद में ये कैपिटल एक्स, ये स्मॉल एक्स, और ये वाई और ये स्मॉल में वाई और जेड। आई होप ये सबको पता रहती है, है ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसके बाद में भी हमें सबसे पहले देखो, सबसे पहली चीज़ जो होती है A B C D, I mean alphabet होता है, क्लियर। ये तो दूसरा होता है नाम लिखना होता है, दूसरा होता है नाम लिखना, है ना। तो अब नाम लिखने के लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है, ये भी चीज़ समझना होगा कि नाम लिखने के लिए किसकी ज़रूरत होती है। तो नाम लिखने के लिए जैसे हमें ये चीज़ इंग्लिश में सबसे, वैसे नाम लिखने के लिए हमें छोटा आ की इंग्लिश होती है, ए होती है, ये चीज़ ज़रूरत होती है। आई होप ये भी सबको पता रहता है। छोटा की इंग्लिश ए होती है, बड़ा की इंग्लिश क्या होती है, ए या डबल ए होती है, लेकिन जनरली ए ही लिखा जाता है, बड़ा ए भी लिखा जाता है आधार कार्ड में, आप देख सकते हैं, क्लियर है ना। अच्छा, छोटी की इंग्लिश क्या होती है, आई होती है, बड़े की इंग्लिश क्या होती है बोलो, आई या डबल ई होती है, जो आपको पता है बोलो, है ना। छोटा ऊ की इंग्लिश क्या होती है, यू होता है, और बड़ा ऊ की इंग्लिश क्या होता है, यू भी होता है और डबल ओ भी होता है।
है ना। इसके बाद री की इंग्लिश क्या होती है, बोलिए। री की इंग्लिश होती है आर आई होती है। ए की इंग्लिश क्या होती है, ई होती है। और ए की इंग्लिश क्या होती है, ए आई होती है, है ना। ओ की इंग्लिश क्या होती है, ओ ही होती है। और औ की इंग्लिश क्या होती है, तो औ की इंग्लिश ए यू, और कहीं कहीं लोग ओ यू भी लिखते हैं। क्लियर है ना। इसके बाद में अंग की इंग्लिश क्या होती है, ए एन होती है। और आहा की इंग्लिश क्या होती है, बोलो। आहा की इंग्लिश होती है ए एच होती है। अब फिर यहाँ का के बाद, का की बात करें तो का की इंग्लिश क्या होती है, के होती है। और खा की इंग्लिश क्या होती है, के एच। एक्चुअली आप इसके साथ ए लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। वैसे यहाँ पर ए लगेगा, एक्चुअली इसमें आ, छोटा आ छिपा है, छोटा आ नहीं होता तो हलंत के साथ का आता। तो का की इंग्लिश के या के ए, आप अभी तो हम जनरली यही मानकर चल रहे हैं, समझ पा रहे हैं ना। अच्छा, गा की इंग्लिश क्या होगी, जी ए होगी। और घा की इंग्लिश क्या होगी, स्पीड में बताइए, जी एच। चलो हम ए ही लगाते चलें सबके साथ, है ना। गा की इंग्लिश जी एच होगी। और अंगा की इंग्लिश देखो, वैसे अंगा की इंग्लिश एन ए होती है, लेकिन अगर वैसे भी लिखना चाहें तो एन जी ए भी होती है। क्लियर है ना। अच्छा, ये हो गया। इसके बाद में बोलो चा की इंग्लिश क्या होती है, सी एच ए। और छा की इंग्लिश क्या होती है, सी डबल एच ए। जा की इंग्लिश क्या होती है, जे ए। और झा की इंग्लिश क्या होती है, जे एच ए। और इया की इंग्लिश क्या होती है, एन ए होती है। टा और दूसरा ता, दोनों की इंग्लिश क्या होती है, टी ए। और ये ठा और दूसरा था, दोनों की इंग्लिश क्या होती है, टी एच ए। और डा और दूसरा दा, दोनों की इंग्लिश क्या होती है, बोलो, डी ए होती है। और यहाँ पर ढा और दूसरा धा, दोनों की इंग्लिश क्या होती है, डी एच ए होती है। और यहाँ पर अड़ा और ना, इन दोनों की इंग्लिश क्या होती है, एन ए होती है। दोनों की इंग्लिश क्या होती है, एन ए होती है। इसके बाद में पा की इंग्लिश क्या होती है, स्पीड में पा की इंग्लिश पी ए होती है। और फा की इंग्लिश होती है पी एच ए होती है। और बा की इंग्लिश होती है बी ए होती है। और भा की इंग्लिश होती है बी एच ए होती है। और माँ की इंग्लिश क्या होती है, एम ए होती है। या की इंग्लिश क्या होती है, वाई ए। रा की इंग्लिश क्या होती है, आर ए। ला की इंग्लिश क्या होती है, एल ए। और वा की इंग्लिश क्या होती है, भी ए भी होती है। और डब्लू डब्ल्यू ए भी होती है। बड़ा सा और खष्टी सा दोनों की इंग्लिश क्या होती है, बोलो, एस एच ए होती है, लेकिन छोटा सा की इंग्लिश एस ए होता है। और हा की इंग्लिश क्या होती है, एच ए होती है। और छा की इंग्लिश दो होती है, एक होता है के एस एच ए होता है और एक होता है एक्स ए। और त्रा की इंग्लिश क्या होती है, बोलो, टी आर ए होती है। और ज्ञा की इंग्लिश क्या होती है, जी ए होती है। ज्ञा की इंग्लिश क्या होती है, जी वाई ए होता है। ये जनरली बेसिक है आपको। अब यहाँ से सबसे पहला चीज़ नाम आता है। नाम लिखने का, जैसे सपोज करो किसी का नाम कमल है तो वो कमल कैसे लिखेगा अपना नाम, तो ध्यान देना। नाम देखो, का की इंग्लिश क्या होती है, आप कहोगे के ए होती है। माँ की इंग्लिश क्या होगी, तो आप कहोगे एम ए होगी। और ला की इंग्लिश क्या होगी, एल ए होगी। लेकिन हमें ध्यान ये रखना है कि लास्ट में ए नहीं लिखना,
नहीं
नहीं
ये गलत हो जाएगा। इसका सही फॉर्म क्या होगा?
कमल ए एल
के ए एम ए एल होगी। इस तरह से कमल होगी, है ना। अब इस तरह से इसकी प्रजाति के जितने भी शब्द हैं, I mean तीन अक्षर वाले जितने भी बिना मात्रा के शब्द हैं, सब के लास्ट में या लास्ट में ए नहीं लिखा जाता है।
नहीं नहीं
बोलो, इतना समझ में आया?
यस सर
लेकिन अगर हम अब इस प्रजाति के आप दो चार शब्द तो बना ही सकते हैं, तो आप कम से कम कुछ नहीं तो पांच शब्द आप बना दीजिएगा और उसकी इंग्लिश भी बनाकर अगर आप देख रहे हैं तो कमेंट कर दीजिएगा, नहीं तो जहाँ भी आप नोट्स बनाएंगे तो वहाँ पर आप पांच शब्द बना लीजिएगा, जैसे पवन हो गया, अमन हो गया, रमन हो गया, ज़्यादा नहीं, इससे ये रहेगा आपको आइडिया रहेगा, है ना।
हम्म
अच्छा, लेकिन अगर मैं बात कर दूं, अगर मैं बात कर दूं कमला, तो क्या आप बता सकते हैं कि कमला की स्पेलिंग क्या होगी? या
के ये पहले जो लिखा है वही हो जाएगा।
के A M A L A होगा, लेकिन ये गलत है, ये आपका गलत है।
क्या?
कमला की स्पेलिंग होगी के A M L A, M के बाद ए नहीं रहेगा, एम के बाद ए नहीं रहेगा।
M L A. नहीं।
अब इस पर भी इससे संबंधित, मतलब इससे आ, ऐसे मिलते जुलते शब्द, यहाँ भी आपको पांच शब्द, मैं पांच शब्द इसलिए कह रहा हूँ ताकि आपकी प्रैक्टिस बनी रहे। जैसे सरला, सरला की स्पेलिंग क्या होगी बोलो?
S S
S
S A R L A, R के बाद ए नहीं रहेगा।
A L A
मैं कह दूं गमला, गमला की स्पेलिंग क्या होगी? जी ए M L A.
G A
ममता की स्पेलिंग क्या होगी?
M
M
M A
A
A M T
M T A Y, sorry T A.
T H T
Mamta की English M A M T A.
T A
मतलब अगर तीन अक्षर वाला है और लास्ट में बड़ा की मात्रा है तब वहाँ पर क्या करेंगे, बीच में मात्रा नहीं लगाएंगे।
हटा नहीं लगेगा।
समझ में आया तीन अक्षर वाला?
yes sir.
Yes sir.
समझ में आया? लेकिन मैं अगर आपसे बोलूं कामता की स्पेलिंग क्या होगी, ध्यान देना कामता, तो क्या आप बताएंगे? बोलिए कामता की स्पेलिंग क्या होगी?
K A
K
के ए M T A.
M A
क्या आप ऐसा करेंगे? ऐसा करेंगे तो कमता हो जाएगा,
हाँ ए लगेगा यहाँ।
sir यहाँ पे डबल ए हो जाएगा।
यहाँ डबल ए हो जाएगा।
यहाँ पर।
अब देखो यहाँ पर आपका ये भी सही है कामता की स्पेलिंग, अभी मैं बता रहा हूँ क्यों सही है। वैसे इसको आप कमता भी, आप कमता बोलेंगे अभी जिस हिसाब से मैंने, अगर यहाँ पर हम करते हैं के ए के डबल ए है ना, एम टी ए, तो ये कामता, ये भी सही हो सकता है।
हम्म
लेकिन अगर मैं बात करूँ कामता की स्पेलिंग, ये भी तो हो सकता है के ए है ना, एम ए टी ए भी हो सकता है। देखो नाम में कोई पंगा नहीं है, डिपेंड करता है वो पर्सन अपना नाम की स्पेलिंग लिखता क्या है, ध्यान देना।
हम्म
डिपेंड ये भी करता है कि नाम की स्पेलिंग वो लिखता क्या। कामता प्रसाद, वैसे कामता की स्पेलिंग तो यही लिखते हैं,
हम्म
लेकिन अगर आप पढ़ेंगे तो इसका प्रोनाउंसिएशन किससे आ रहा है, कमता से भी तो आ रहा है।
हाँ।
तो ध्यान देना इसमें ये एकदम कोई कसम मत खा लेना, लेकिन इसके लिए इन दोनों के लिए तो कसम ही खा लेना कि बीच में ए नहीं लगेगा और यहाँ पर लास्ट में ए नहीं लगेगा।
ठीक है। नहीं लगेगा।
यहाँ पर भाई डिपेंड करता है वो नाम क्या लिख रहा है अपना, क्लियर है ना? जैसे लक्ष्मी, अब ध्यान देना, ये बढ़िया जीता जागता एग्जाम्पल है, जिंदा एग्जाम्पल है आपका लक्ष्मी।
L
तो लक्ष्मी की आप spelling L U X M I भी देखी होंगी, और वैसे देखा जाए अल्लाह की English L A K S H है ना, एम आई, लक्ष्मी की स्पेलिंग ये भी लिखने वाले लिखते हैं, और लक्ष्मी की स्पेलिंग ये भी कुछ लिखते हैं के
L U S I A हाँ ये मैं
हाँ सर
L A K S H A M I, है ना, वो डिपेंड करता है कौन लिखते हैं, है ना।
लेकिन ये सेकंड वाला ज़्यादा देख
सर कहीं कहीं ऐसे लिखा रहता है।
हाँ, सेकंड वाला ज़्यादा लिखता है, लेकिन जहाँ लिखा रहता है, है ना, धन लक्ष्मी इस तरह से, वहाँ लक्ष्मी यही लिखा रहता है, है ना।
हाँ माता जी के नाम।
Sir L A X M I नहीं है।
ये माता जी वाला है, एल ए एन नहीं, ए नहीं रहेगा, L U X M I रहता है, है ना। तो ये देखो नाम में ये तो थोड़ा एक क्लू दिया गया, बाकी यहाँ से गेस डिपेंड करता है कि लोग कैसा अपना नाम लिख रहे हैं। तो बताइए यहाँ से आपका समझ में आ गया पूरा।
Yes sir.
लेकिन अगर मैं बात करूँ, चलो देखता हूँ आप लोग का सही रहता है कि नहीं। अकबर की स्पेलिंग क्या होगी बताइए, अकबर की स्पेलिंग
अकबर की
ए के
ए के, अब बताइए। अभी बच्चों वाला अकबर की स्पेलिंग नहीं पता है, सोचो, मतलब
sir A K A B
B A
B A
R A.
R Akbar.
R A.
नहीं ये नहीं रहेगा।
चलो आप बता दो,
A K A B R Akbar.
A K A B A R है ना, और आप बता दो ए के बी ए आर, ये सही है आपका।
तो ए के नहीं लगेगा ये।
देखो यहाँ पर ये तो बिल्कुल गलत होगा,
B B
हाँ।
है ना, और ये चीज ये भी गलत होगा। जब चार अक्षर वाला रहता है तो जनरली दूसरे अक्षर के बाद और लास्ट अक्षर के बाद ए नहीं लगता है,
नहीं। हाँ।
समझ पा रहे हैं ना। अगर आप व्हाट्सअप इंग्लिश देखेंगे तो ए के बी आर होता है, वहाँ ए ओ हटा दिया जाता है, चैटिंग वाला इंग्लिश है ना, चल कर या काम करके कर, अरे चल कर सी एच एल के आर ऐसे रहता है ना वहाँ पर, वहाँ मत जाओ।
ए के बी आर.
यहाँ अकबर की स्पेलिंग ये होगी, है ना।
हम्म,
चलो धनपत राय की इंग्लिश क्या होगी बताइए। धनपत राय ये एक कवि हैं,
धन पत्थर।
हाँ धनपत राय, चलिए बताइए। हेलो,
बता रहे हैं।
Sir D H A
D H A
N
N
N
P A T.
P A T, सही है, बिल्कुल सही है आपका। क्यों सही है? क्योंकि चार अक्षर वाला रहे तो दूसरे अक्षर और लास्ट वाले अक्षर के साथ ए मत लगाना। तो धनपत और राय की स्पेलिंग क्या होगी?
R A.
R A Y
अरे मुझे पूरा यस, यकीन था आप यही बताने वाले हो,
डबल सर
बट ये हो जाएगा रे या रे, यहाँ पर आर ए आई होता है राय की स्पेलिंग,
राई
है ना। यहाँ रे, अब देखो यहाँ पर ये भी सही है, ये नहीं कह रहे हैं कि गलत है, लेकिन लिखने वाले ये लिखते हैं भाई। रायबरेली कैसे लिखा जाता है? R A R A I नहीं रहता है,
अरे भाई।
आर ए ई रहता है, है ना। रायबरेली में R A E B A R E double L I, R A E रहता है, ध्यान से जाकर देखना इसको। क्लियर है? तो आज के लिए इतना, बोलो समझ में आया आपका? तो ये आपका वीडियो क्लिप नंबर वन था।
जी सर।
अब हम लोग मिलते हैं वीडियो क्लिप नंबर टू में। ओके, thank you. तो अगर आपको समझ में आ रहा हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, आपके लिए शुरू किया गया है जीरो टू एडवांस। और गारंटी आप एक एक वीडियो क्लिप ज़्यादा नहीं 10 से 15 मिनट के बीच का रहेगा, है ना। इसमें पूरा कंटिन्यू एक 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 दिन में एक ही देखिए, पूरा बेसिक आपका कवर हो जाएगा। Okay, thank you.
okay.